साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji. आशा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है आप सभी का आपके ही चैनल पर। आज फिर मैं आप सभी के लिए एक खूबसूरत साखी लेकर आई हूँ, तो चलिए आज की साखी सुनते हैं। साध संगत जी, एक बार की बात है कि राजा अकबर अपने दरबार में बैठकर कुछ सोच विचार कर रहे थे। तभी अचानक उन्हें ख्याल आया कि उनकी दाढ़ी और बाल काफ़ी बढ़ गए हैं। इस ख्याल के आते ही राजा अकबर ने अपने एक दरबारी को बुलाकर नाई को फौरन हाजिर होने का संदेश भिजवाया। अब राजा अकबर का संदेश मिलते ही नाई महल में पहुंच गया। महल पहुंचकर नाई राजा की हजामत बना ही रहा था कि कहीं से एक कौवा वहां आकर बैठ जाता है और कांव कांव करने लगता है। राजा अकबर नाई से पूछते हैं कि बताओ, ये कौवा कांव कांव क्यों कर रहा है? अब राजा की बात पर नाई जवाब देता है कि महाराज, ये आपके पूर्वजों का हाल चाल बताने आया है। अब नाई के इतना कहते ही राजा अकबर बड़ी ही हैरानी से पूछते हैं, तो बताओ, ये कौवा मेरे पूर्वजों के बारे में आखिर क्या बता रहा है? अब राजा अकबर के इस सवाल पर नाई का जवाब था कि महाराज, ये कौवा ये कह रहा है कि आपके पूर्वज स्वर्ग में मुसीबत में हैं और काफ़ी परेशान हैं। उनका हाल चाल लेने के लिए आपको अपने किसी करीबी को स्वर्ग में भेजना चाहिए। अब नाई की ये बात सुनकर राजा अकबर और ज़्यादा हैरान हो जाते हैं। राजा अकबर आश्चर्य से नाई से पूछते हैं कि आखिर किसी इंसान को जिंदा स्वर्ग में कैसे भेजा जा सकता है? राजा के सवाल पर नाई जवाब देता है कि महाराज, मेरी नज़र में एक पुरोहित है जो इस काम को अंजाम दे सकता है। बस आप इस काम के लिए अपने किसी करीबी को स्वर्ग जाने के लिए राज़ी कर लीजिए। अब नाई के इस आश्वासन पर राजा अकबर तैयार हो जाते हैं और दरबार में अपने सभी करीबी दरबारियों को बुलाते हैं। राजा अकबर के आदेश पर सभी करीबी दरबारी राजा अकबर के महल के सामने हाजिर हो जाते हैं। सभी दरबारी राजा अकबर से अचानक बुलाने की वजह पूछते हैं। इस पर राजा उन्हें नाई के साथ हुई सारी बात सुनाते हैं। राजा की बात सुनकर सभी दरबारी एक ही मत में बीरबल का नाम आगे रखते हैं। दरबारी कहते हैं कि महाराज, स्वर्ग जाकर आपके पूर्वजों का हाल चाल लेने के लिए बीरबल से उचित व्यक्ति और कोई हो ही नहीं सकता, क्योंकि बीरबल हम सब में सबसे ज़्यादा बुद्धिमान और चतुर हैं। इसीलिए स्वर्ग में आपके पूर्वजों का हाल चाल लेकर वो उनकी परेशानी का हल भी आसानी से निकाल सकता है। राजा अकबर अपने दरबारियों की इस सलाह को मानते हुए बीरबल को स्वर्ग भेजने की तैयारी कर लेते हैं और इस बात का पता चलते ही बीरबल राजा अकबर से पुरोहित को बुलाकर स्वर्ग भेजने की विधि के बारे में पूछते हैं। बीरबल की इस बात पर राजमहल में पुरोहित को बुलवाया जाता है। पुरोहित के आते ही उनसे स्वर्ग जाने की विधि के बारे में पूछा जाता है। पुरोहित बताते हैं कि आपको यहीं पास में मौजूद एक घास के ढेर में भेजा जाएगा। बाद में उस ढेर में आग लगा दी जाएगी, फिर कुछ मंत्रों की शक्ति से आपको स्वर्ग भेज दिया जाएगा। स्वर्ग जाने की पूरी प्रक्रिया जानने के बाद बीरबल राजा अकबर से करीब 11 दिन का समय मांगते हैं और पुरोहित को 11 दिन के बाद बुलाने की बात रखते हैं। बीरबल ने राजा अकबर से कहा कि महाराज, मैं स्वर्ग में जाऊंगा और कितने दिन मुझे लौटने में लगेंगे इस बारे में निश्चित तौर पर कुछ भी कहना मुश्किल है। इसलिए महाराज, स्वर्ग जाने से पहले एक बार मैं अपने परिवार से मिलना चाहता हूँ और कुछ समय उनके साथ बिताना चाहता हूँ। बीरबल अपने घर जाने के लिए महल से रवाना हो जाते हैं। अब देखते ही देखते ग्यारह दिन बीत जाते हैं। बारहवें दिन बीरबल स्वर्ग जाने के लिए राजा अकबर के सामने हाजिर हो जाते हैं। पुरोहित को बुलाया जाता है और बीरबल को स्वर्ग भेजने की तैयारी की जाने लगती है। पुरोहित बीरबल को स्वर्ग भेजने के लिए महल से कुछ दूर घास का एक ढेर लगवाते हैं और बीरबल को स्वर्ग भेजने के लिए घास के ढेर के अंदर भिजवाया जाता है। घास के ढेर के अंदर जाते ही पुरोहित घास के ढेर में आग लगा देते हैं और बीरबल को स्वर्ग भेजने की प्रक्रिया पूरी हो जाती है। अब धीरे धीरे इस बात को दो महीने बीत जाते हैं और राजा अकबर को बीरबल की चिंता सताने लगती है कि तभी अचानक बीरबल राजा अकबर के दरबार में हाजिर हो जाते हैं। राजा अकबर बीरबल को देखकर बहुत प्रसन्न होते हैं और अपने पूर्वजों का हाल चाल पूछते हैं। तभी बीरबल बताते हैं कि महाराज, आपके पूर्वज बहुत खुश हैं और मज़े में हैं। उन्हें बस एक ही तकलीफ़ है कि उनकी दाढ़ी और बाल काफ़ी बड़े हो गए हैं, जिन्हें काटने वाला स्वर्ग में कोई नाई नहीं है। इसीलिए महाराज, वहाँ एक नाई की ज़रूरत है।
बीरबल कहते हैं कि महाराज, ऐसे में हमें आपके पूर्वजों के लिए एक अच्छा नाई स्वर्ग भेजने की तैयारी कर लेनी चाहिए। बीरबल की इस बात पर राजा अपने नाई को स्वर्ग जाने का आदेश देते हैं। राजा का आदेश सुनकर नाई घबरा जाता है और राजा के पैरों में गिरकर माफ़ी मांगने लगता है। नाई राजा से कहता है कि महाराज, ये सब कुछ मैंने वजीर अब्दुल्ला के कहने पर किया था। ये उन्हीं की साजिश है ताकि वो बीरबल को अपने रास्ते से हटा सके। अब राजा अकबर के सामने सारी सच्चाई आ चुकी थी। ये सब जानने के बाद राजा अकबर ने वजीर अब्दुल्ला और उनके साथियों को दंड देने का आदेश दिया। अंत में राजा अकबर बीरबल से पूछते हैं कि तुम्हें इस सच्चाई का कैसे पता चला और तुम घास के ढेर में आग लगने के बाद भी जिंदा कैसे बच गए? तब बीरबल जवाब देते हैं कि महाराज, आग के ढेर में जाने की बात सुनकर मुझे इस साजिश का अंदाज़ा हो गया था। इसी वजह से मैंने आपसे ग्यारह दिन मांगे थे। उन ग्यारह दिनों में मैंने उस घास के ढेर वाले स्थान के नीचे से अपने घर तक एक सुरंग बनवा दी। उस सुरंग के जरिए ही मैं वहाँ से बचकर निकल पाया। बीरबल की पूरी बात सुनकर राजा अकबर बहुत प्रसन्न हुए और कहने लगे कि वाह बीरबल वाह, ये काम केवल तुम ही कर सकते थे। साध संगत जी, ये छोटी सी साखी से हमें सीख मिलती है कि इंसान अपनी सूझबूझ से बड़ी से बड़ी परेशानी का हल आसानी से निकाल सकता है। आशा है कि आपको ये साखी पसंद आई होगी। अगर साखी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। फिर मुलाकात होगी आप सभी से एक नई साखी के साथ। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.